छः नंबर चलिए देख लिया जाए, छः नंबर। Y बराबर क्या दिया हुआ है? A plus b sine x बटा में c plus d cos x. Actual में यहाँ y लिखना चाहिए था क्योंकि ऊपर ही कह रहा है d y by d x, इसमें भी y लिख देना, y बराबर में यह दिया हुआ है, क्वेश्चन में छोड़ दिया है। चलिए इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, differentiating with respect to x. चलिए देखते हैं क्या हो जाएगा, d y by d x, तो नीचे वाले का स्क्वायर यानी कि हो जाएगा यहाँ पे c plus d cos x का होल स्क्वायर, इसका डिफरेंस होता है, ये तो कांस्टेंट है जीरो और b sin x का cos x हो जाएगा, यानी कि b cos x ब्रैकेट में c plus d cos x minus ऊपर वाले को वैसे रख दो a plus b sine x को और नीचे वाले का डिफरेंस है तो c का तो जीरो कांस्टेंट है और d cos x का हो जाएगा माइनस का d sin x, cos का माइनस साइन होता है ना जी। चलिए ऊपर इंटू कर लिया जाए, चाहे छोड़ भी सकते हैं लेकिन इंटू कर लोगे तो थोड़ा सा और इसको सिंप्लीफाई यहाँ कर सकते हैं। क्या आ जाएगा यहाँ पे इंटू करोगे तो, तो यहाँ पे आ जाएगा b c cos x plus में b d cos square x minus minus plus हो जाएगा, आ जाएगा यहाँ पे ए डी साइन एक्स और आपका minus minus plus b square, b d है ना, b d sorry b d sine x, sine square हो जाएगा। चलिए और बटा में c plus d cos x का होल स्क्वायर। चलिए यहाँ पे देखो इसको लिख दो और इसको लिख दो, b c cos x plus में a d sine x plus, इन दोनों में से बी डी कॉमन कर लोगे तो बी डी कॉमन करोगे तो यहाँ आ जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स और प्लस में साइन स्क्वायर एक्स, तो इसका तो फॉर्मूला वन होता है, यही ना बच जाएगा, और बटा में आपका जो है वो तो रहेगा ही c plus d cos x का होल स्क्वायर। चलिए इसको थोड़ा सा और एक लाइन लिख देते हैं, b c cos x plus में ए डी साइन एक्स और प्लस में सिर्फ बी डी बचेगा क्योंकि इसका वैल्यू वन हो गया, और बटा में जो है c plus d cos x का होल स्क्वायर, ये आपका आंसर आ गया। समझ गए। चलिए अगला।